और चलिए अब रुख करते हैं आज के एक और एहम खबर का जिस पर फॉस्ट रुणिया की नजर रहेगी आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी दोधी वसीय दोरे पर लखनों पहुंचेंगे प्रधान मंत्री आवास योजना शेहरी के तहट 11 पर योजनाओ का शुला नयास किया जाएगा 2019 पीम मोधी कारेकर में मौजूद लोगों को संबोधित भी करेंगे 29 चुलाई को मोधी लखनों के इंद्रा गांधी प्रतिष्ठान में 60,000 करोन रुपए के 74 निवेश पर योजनाओं का एक साथ शिलाने आस करेंगे तो उत्तर प्रदेश पर पूरा फोकस है बीजेपी का प्रधान मंतरी का ताबर तोड रैलिया कर रहे हैं प्रधान मंतरी इसके पहले वो शाजहापुर पहुँचे थे जहां पर उन्होंने किसान महा संबीलन को संबोधित किया था उसके पहले वो आजमगर्ड और मिर्जापुर भी गए थे वारानसी भी गए थे संतकबीर नगर भी गए थे तो पिछले कुछ दिनों में ताबर तोड कारिकरम प्रधान मंतरी के उत्तर प्रदेश में इसका मतलब क्या है समझने की कोशिश करते हैं अपने सहीयों की हैतेशाम से हतेशाम इन दौरों का मतलब समझने की कोशिश करेंगे कि क्या उत्तर प्रदेश में चुनावी शंकनाद हो चुका है ये माना जाए और ये दो दिन का जो कारिकरम है इसकी भी हैमियत बताईए क्या कुछ खास होने वाला है देगे उत्तर प्रदेश में तो लोग सबाद 2019 का शंकनाद हो चुका है और जिस तरह से बठानों तरी नरंद मोदी और अमिशार यूपी को मत रहे हैं ही में कई शियासी संदीज देने की कोशिश की जा रही है गई बात लगनव दोरे की तो लगनव दोरा खारत तौर से बीजनस के समिट के लिए बुलाया गया है बसादा कारिकर्म रखे गए हैं कि इससे पहले भी प्रोग्राम हुआ था लगनव में तो तमाम बड़े बड़े हस्तियों को बुलाया गया था लहादा आज और कल जो कारिकर्म हो रहा है देश भार की तमाम नगर निगम के मेयर्स तमाम आफिसर्ट बुलाये गए हैं बड़ा प्रोग्राम है आज शाम प्रधान मंत्री रखनों पहुंचेंगे दिल्ली से उनके साथ विसर्कारिकर में शिस्टत करने ग्रीम मंत्री भी साथी आ रहा है प्रधान मंत्री वहां पर पहुंचेंगे तब भी आप सब्डेट लेंगे और इस दो दिन के दौरे में प्रधान मंत्री क्या कुछ कहते हैं उस पर हमारी निगार रहेगी फिलाल रुक करते हैं अगली खबर का